Welcome guys, welcome to my channel. आज हम लोग HPSC PGT ECONOMICS के लिए जो हमने प्रैक्टिस सीरीज स्टार्ट की हुई थी, जिसकी ऑलरेडी चैनल पर 25 वीडियोस आ चुकी हैं, जिसमें हमने डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं, तो उसी को कंटिन्यू करते हुए आज हम माइक्रो इकोनॉमिक्स के कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे। अगर आप हमारे चैनल से नए जुड़े हैं तो आप हमारे प्लेलिस्ट सेक्शन को विजिट कर सकते हैं और स्पेशली HPSC PGT ECONOMICS वाली प्लेलिस्ट को, वहाँ पर आपको बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस प्रैक्टिस के लिए मिलेंगे। आप चाहो तो हमारे Telegram channel economics by DD से भी जुड़ सकते हैं। वहाँ पर जो भी टॉपिक चैनल पे डिस्कस होता है आपको उसकी पीडीएफ वहाँ पर मिल जाएगी। अगर आप में से किसी के पास भी इकोनॉमिक्स के डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस हैं तो आप मुझे मेरी email ID economics by D D at the rate Gmail dot com पर मेल कर सकते हैं, ताकि हम क्वेश्चंस की प्रैक्टिस तो ऐसे ही कंटिन्यू करते रहेंगे, क्योंकि मेरे पास जितने क्वेश्चंस थे ऑलमोस्ट हम सभी कर चुके हैं। अगर आप में से किसी के पास भी क्वेश्चन पेपर हैं तो आप मुझे सेंड कर सकते हैं। तो आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है, क्वेश्चन में बोला गया है marginal product curve is above the average product curve and when the average product curve is. Question में बोला है अगर हम मार्जिनल प्रोडक्ट कर्व हमारा ऊपर है, किससे ऊपर है, एवरेज प्रोडक्ट कर्व से, तो उस सिचुएशन में एवरेज प्रोडक्ट कर्व कैसे होता है, कैसा होता है, वो इंक्रीज करता है, वो डिक्रीज करता है, वो कांस्टेंट रहता है, या नन ऑफ द अबव। अब देखिए इस क्वेश्चन को सोल्व करने का सबसे आसान जो तरीका है, हम क्या कर सकते हैं, इसका डायग्राम बना सकते हैं। हमने मार्जिनल प्रोडक्ट कर्व बनाया और इसके बाद हम क्या करेंगे, हमने मार्जिनल प्रोडक्ट कर्व को बनाया और हमें पता है एवरेज प्रोडक्ट कर्व इस तरह से आपका होता है। अब क्वेश्चन में क्या बोला गया है, क्वेश्चन में यही तो आपसे पूछा गया है कि जब आपका मार्जिनल प्रोडक्ट कर्व ऊपर हो, देखिए यहाँ पर मार्जिनल प्रोडक्ट कर्व क्या है, ऊपर है, और एवरेज प्रोडक्ट कर्व उसके नीचे है, एवरेज प्रोडक्ट कर्व इसके नीचे है, और इस सिचुएशन में एवरेज प्रोडक्ट कर्व की क्या, क्या हालत है। तो आप देखिए जब average product curve marginal product curve के नीचे है तो आपका एवरेज प्रोडक्ट कर्व बढ़ रहा है, इंक्रीज कर रहा है, तो इसीलिए ऑप्शन नंबर बी आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगर आप डायग्राम बनाकर ऐसे क्वेश्चन सोल्व करेंगे तो आपके गलती के चांसेस क्या हो जाएंगे, कम हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, रिटर्न इन दिस फॉर्म, इस तरह से लिखो कि CES constant elasticity of substitution production function exhibit, मतलब आप कांस्टेंट इलास्टिसिटी ऑफ सब्स्टिट्यूशन जो है जब लिखते हो तो किस तरह से उसको शो करोगे कि उसकी जो इलास्टिसिटी है वो कैसी हो, कांस्टेंट इलास्टिसिटी हो। तो अगर आपके सीईएस प्रोडक्शन फंक्शन की इलास्टिसिटी कैसी है, कांस्टेंट है, तो इसका मतलब आपके क्या आएंगे, रिटर्न्स के स्केल भी कैसे आएंगे, कांस्टेंट रिटर्न टू स्केल आएंगे। अब आपके सीईएस प्रोडक्शन फंक्शन को लिखते कैसे हैं, तो आपको पता है ये आपका आउटपुट होता है, ये आपका कांस्टेंट होता है जिसको हम कॉब डगलस में एफिशिएंसी पैरामीटर बोलते हैं, ये आपका अल्फा या मैं ये कहूँ डिस्ट्रीब्यूशन पैरामीटर, ये के कैपिटल पी, उसके बाद प्लस वन माइनस अल्फा, और यहाँ पर लेबर, लेबर के ऊपर भी पी और पूरे होल का वन बाय पी। तो ये जो पी है ये इलास्टिसिटी पैरामीटर होता है, के कैपिटल होता है, एल लेबर होता है, अल्फा वन माइनस अल्फा जो आपका होता है ये डिस्ट्रीब्यूशन पैरामीटर होता है। अगर सीईएस प्रोडक्शन फंक्शन में कांस्टेंट इलास्टिसिटी ऑफ सब्स्टिट्यूशन है तो ये समझ लो आपका रिटर्न थ्रू स्केल भी कैसा रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का जो आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, इंक्रीजिंग रिटर्न टू स्केल। अगर आपको एक्सप्लेन करना हो तो आप कैसे एक्सप्लेन करोगे? इंक्रीजिंग रिटर्न का मतलब होता है कि आपने इनपुट जो है, संसाधन जो है उत्पादन के कम लगाए हैं और आपको फायदे जो हो रहे हैं वो ज़्यादा हो रहे हैं, तभी तो आप कहोगे ना कि आपके रिटर्न्स, आपके फायदे ज़्यादा हो रहे हैं। तो वो कब होते हैं? जब आपको एक्सटर्नल और इंटरनल दोनों ही लेवल पर क्या होती है, इकोनॉमीज मिलती है। इकोनॉमीज मतलब प्रोडक्शन करने से फायदा, प्रोडक्शन का स्केल को बढ़ाने से जब आपको जो फायदे मिलते हैं उनको हम इंटरनल इकोनॉमीज बोलते हैं। और जब आप प्रोडक्शन के स्केल को नहीं बढ़ाते, दूसरे लोग प्रोडक्शन के स्केल को बढ़ाते हैं, तो जो आपको इनडायरेक्टली फायदे मिलते हैं वो आपके एक्सटर्नल इकोनॉमीज होते हैं। अगर आपको इंटरनली भी एक्सटर्नली भी फायदे मिल रहे हैं तो आपके रिटर्न्स बढ़ेंगे। तो इसीलिए ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में है which of the following is correct statement. आप पहले हम इन दो स्टेटमेंट को पढ़ लेते हैं और फिर देखते हैं कि कौन कौन सी स्टेटमेंट जो है यहाँ पर करेक्ट है। फर्स्ट स्टेटमेंट को पढ़िए, the slope of isoquant represent the marginal rate of technical substitution. Question में बोला है कि जो स्लोप होता है आइसोक्वांट ये हुआ, इसका अगर हमें स्लोप मेजर करना पड़ता है ये ऐसे करके, तो जो स्लोप होता है ये marginal rate of technical substitution से मेजर करते हैं, ये बात बिल्कुल सही है। अगला पढ़िए, marginal rate of technical substitution of input X and Y. X and Y का मतलब मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ एक्स ऊपर और मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ वाई नीचे इनपुट का, ये भी फॉर्मूला लिखा गया है, तो ये स्टेटमेंट भी आपकी करेक्ट है। अब हम क्या करते हैं, अगली स्टेटमेंट पढ़ते हैं जो कि नेक्स्ट पेज पर है हमारी।
अगला स्टेटमेंट पढ़ते हैं। अगले स्टेटमेंट में बोला है the elasticity of substitution between input. जो इलास्टिसिटी है, जो आपके दो इनपुट हैं कैपिटल और लेबर, उनके बीच या दो उत्पादन के संसाधन हैं आपके एक्स एंड वाई, उनमें इलास्टिसिटी ऑफ सब्स्टिट्यूशन जो होती है change in the ratio of two input divided by marginal rate of technical substitution. ये भी सही है कि जो कैपिटल लेबर रेशियो का जो प्राइस है और अपॉन में marginal rate of technical substitution से आप इलास्टिसिटी देख सकते हैं, तो ये वाली बात भी बिल्कुल करेक्ट है। फोर्थ ऑप्शन को हम पढ़ते हैं। फोर्थ ऑप्शन में क्या बोला गया है, if the degree of homogeneity is greater than 1 then the production function is increasing return to a fix factor. ये बात तो सही है कि अगर हमारी डिग्री जो है होमोजिनिटी की ग्रेटर देन 1 है तो हमारे इंक्रीजिंग रिटर्न आएँगे, लेकिन इंक्रीजिंग रिटर्न सिर्फ फिक्स फैक्टर के नहीं होते। तो लॉन्ग रन का कॉन्सेप्ट होता है, लॉन्ग रन में तो सारे के सारे फैक्टर्स वेरिएबल होते हैं। तो यहाँ पर फिक्स फैक्टर शब्द लिखने की वजह से ये स्टेटमेंट हमारी रोंग हो गई। तो हमारी जो राइट स्टेटमेंट है वो आपकी फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड है। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, when average product, average product of labour is positive but decline then marginal product could be. अब वही एवरेज प्रोडक्ट और मार्जिनल प्रोडक्ट है, लेकिन किसका मार्जिनल और एवरेज प्रोडक्ट बोला गया है, लेबर का। कोई दिक्कत नहीं है। तो हम क्या करते हैं, लेबर का एवरेज और मार्जिनल प्रोडक्ट वाला वही सेम डायग्राम बना लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने वही मार्जिनल प्रोडक्ट जो अभी थोड़ी देर पहले बनाया था और वही सेम तरीके से हम क्या करेंगे, उसी सेम तरीके से हम एवरेज प्रोडक्ट को बना लेते हैं। अब यहाँ क्वेश्चन पढ़ते हैं कि जब आपका एवरेज प्रोडक्ट पॉजिटिव हो, पॉजिटिव तो देखिए यहाँ तक है आपका एवरेज प्रोडक्ट तो कभी भी जीरो होता ही नहीं है, हमेशा पॉजिटिव रहता है। तो मार्जिनल प्रोडक्ट क्या क्या हो सकता है, तो हम क्या कहेंगे, मार्जिनल प्रोडक्ट बढ़ भी सकता है, डिक्लाइन भी कर, बढ़ भी सकता है, घट भी सकता है, जीरो भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है। जब आपका एवरेज प्रोडक्ट इंक्रीज कर रहा है, पॉजिटिव है, मतलब जीरो नहीं है, उस सिचुएशन में मार्जिनल प्रोडक्ट की क्या सिचुएशन हो सकती है। देखो एवरेज प्रोडक्ट जब इंक्रीज कर रहा है, मार्जिनल इंक्रीज कर रहा है, क्वेश्चन में इंक्रीज ऑप्शन तो गिवन ही नहीं है। एवरेज प्रोडक्ट जब बढ़ रहा है तब भी क्या है, तब भी आपका जो मार्जिनल प्रोडक्ट है वो घट भी रहा है, जीरो भी हो रहा है और फिर क्या है उसके बाद वो नेगेटिव भी हो रहा है। सारी सिचुएशन मार्जिनल प्रोडक्ट के साथ हो रही है, तो हम क्या बोलेंगे, इनमें से एनी ऑफ the above इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, the point which show the, the point which show the maximum marginal product in total product curve represent. अब ये क्या कह रहा है, टोटल प्रोडक्ट कर्व के अंदर आपको मैक्सिमम मार्जिनल प्रोडक्ट को शो करना है। अब देखिए हम क्या करते हैं, डायग्राम बनाते हैं। किसका बनाते हैं, डायग्राम बनेगा हमारा टोटल प्रोडक्ट का। तो आप सबको पता है टोटल प्रोडक्ट का जो डायग्राम होता है हमारा कुछ इस तरह से होता है। टोटल प्रोडक्ट यहाँ होता है, तो यहाँ पर जब हमारा टोटल प्रोडक्ट अपना कर्वेचर चेंज करता है उस पॉइंट को अगर हम नीचे क्या बनाएं, मार्जिनल प्रोडक्ट बनाए ना, अगर मैं नीचे क्या करूं, मार्जिनल प्रोडक्ट बनाऊं ना, नीचे की तरफ अगर हम मार्जिनल प्रोडक्ट बनाते हैं तो इस पॉइंट को हम क्या बोलते हैं, टोटल प्रोडक्ट के अंदर हमें क्या दिखाना है, मार्जिनल प्रोडक्ट का मैक्सिमम पॉइंट। ये देखो मैंने नीचे क्या किया, मार्जिनल प्रोडक्ट बनाया, मार्जिनल प्रोडक्ट का मैक्सिमम पॉइंट और जब टोटल प्रोडक्ट ने अपना कर्व चेंज किया वो पॉइंट सेम है। बात आपको समझ आई कि जब टोटल प्रोडक्ट अपना कर्व का शेप चेंज करता है तो टोटल प्रोडक्ट का वो पॉइंट ये शो कर रहा है कि उस टाइम पर मार्जिनल प्रोडक्ट आपका क्या है, मैक्सिमम है। तो हमें क्वेश्चन में यही तो बोला है कि आपको टोटल प्रोडक्ट के डायग्राम में बताना है कि मार्जिनल प्रोडक्ट का मैक्सिमम है। तो हम कहेंगे पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन के टाइम पर हमारा टोटल प्रोडक्ट में मार्जिनल प्रोडक्ट मैक्सिमम है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, if marginal rate of technical substitution labour and capital is 2, क्या बोला है, marginal rate of technical substitution labour और कैपिटल का दे रखा है 2। आपको मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल और मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ लेबर बताना है। अब आप देखिए, जब marginal rate of technical substitution L K क्या दे रखा है, 2 दे रखा है, और आपको उल्टा बताना है। आपसे पूछा क्या है क्वेश्चन में, marginal rate of technical substitution K L पूछा है, तो आप भी क्या करोगे, तब आपके पास ये एक ऑप्शन बचता है कि आप इसका क्या कर दोगे, उल्टा कर दोगे। ये 2 है तो क्या हो जाएगा, वन बाई टू हो जाएगा, क्योंकि आपको क्वेश्चन में marginal rate of technical substitution labour and capital given है, लेकिन क्वेश्चन में पूछा क्या है, marginal rate of technical substitution capital and labour, तो आप भी इसका अपॉन कर दोगे तो आपका राइट आंसर आ जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है isoquant are convex to the origin. ये तो है ही, आइसोक्वांट कन्वेक्स होते हैं ओरिजिन से, ये होता है diminishing marginal rate of technical substitution की वजह से। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, in a short run marginal product is zero level in which. Short run में जब मार्जिनल प्रोडक्ट जीरो होता है तो वो किस सिचुएशन में आपका होता है। In a short run analyse marginal product is zero at the level which, जब मार्जिनल प्रोडक्ट मैक्सिमम होता है तब मार्जिनल प्रोडक्ट जीरो होता है, जब एवरेज प्रोडक्ट मैक्सिमम होता है तब मार्जिनल प्रोडक्ट जीरो होता है, या टोटल प्रोडक्ट मैक्सिमम होता है तब मार्जिनल प्रोडक्ट जीरो होता है। ये तो सबको पता है कि जब हमारा टोटल प्रोडक्ट मैक्सिमम होता है ना, उस टाइम पर हमारा मार्जिनल प्रोडक्ट, अगर मैं डायग्राम बना रही हूँ तो वो जीरो होता है। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, law of diminishing return to apply in a field of production, कि डिमिनिशिंग रिटर्न घटते प्रतिफल का नियम लागू होता है प्रोडक्शन में भी, ये स्टेटमेंट जो है किन्होंने दिया था? तो ये स्टेटमेंट डेविड रिकार्डो ने दिया था। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है right angle isoquant map. Right angle, अगर आपका आइसोक्वांट जो है वो राइट एंगल है तो वो क्या शो करता है कि fix portion production function, variable portion production function, homogeneous production function या नन ऑफ the above. आप देखिए कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स में ही आपका आइसोक्वांट जो होता है, जब आपके फैक्टर कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं उस टाइम पर आपके आइसोक्वांट की शेप क्या होती है, आपका आइसोक्वांट जो होता है एल शेप होता है। और आइसोक्वांट का एल शेप होना ये शो करता है कि आपका जो प्रोडक्शन फंक्शन है वो किस तरह का है, वो आपका, आपका production function fix portion production function है। मतलब जो फैक्टर का अमाउंट आप ले रहे हो वो कैसा रहेगा, फिक्स रहता है, उसमें किसी भी तरह का चेंज आप नहीं कर सकते। तो इसीलिए ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, at the point of product producer equilibrium. Equilibrium में जरूरी है कि आइसोक्वांट का आइस, ये आइसोकॉस्ट लाइन है, ये आइसोक्वांट है, ये टेंजेंट का ये जरूरी है। Marginal rate of technical substitution price of labour upon price of capital, ये भी ठीक है, अगली सिचुएशन में बिल्कुल सही है। तो ऑल ऑफ the above इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पढ़िए, which of the following is incorrect in connection with ridge line. अब ये वाला क्वेश्चन जो है रिज लाइन का है, आपको ये बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट रिज लाइन के बारे में इनकरेक्ट है। तो मैं आपको स्टेटमेंट के साथ डायग्राम भी लेके आई हूँ रिज लाइन का। रिज लाइन क्या होती है? रिज लाइन वो इकोनॉमिक एरिया डिसाइड करती है कि जिस पर प्रोडक्शन करने से फायदा होगा, इकोनॉमिक एफिशिएंसी को शो करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, मैं आपको पहले ही रिज लाइन का डायग्राम समझा देती हूँ। तो रिज लाइन के अंदर क्या होता है, आप दो फैक्टर को लेके चलते हैं, इधर अगर आपने लेबर लिया है तो आप इधर कैपिटल लेते हैं। तो ये यहाँ पर रिज लाइन बताती है, ये जो दो रिज लाइन बनी हुई है इस तरह से, ये इकोनॉमिक एफिशिएंसी प्रोडक्शन फंक्शन की बताती है कि इसके अंदर या इन लाइन पर प्रोडक्शन जो करते हैं, इस इकोनॉमिक रीजन के अंदर प्रोडक्शन करने से क्या होता है, हमें फ़ायदा होता है। तो और अगर मैं आपको कहूँ तो यहाँ पर, यहाँ आपने लेबर लिया है तो यहाँ पर ये जो लाइन है ये वाली, इसमें marginal rate of technical substitution या मैं कहूँ marginal product of labour, marginal product of labour क्या होता है यहाँ पर जीरो होता है, और यहाँ पर मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल क्या होता है, जीरो होता है। क्योंकि इधर आपने लेबर लिया, इधर आपने कैपिटल लिया, तो यहाँ marginal product of capital zero है, इधर marginal product of labour zero है, और बीच का जो एरिया है वहां पर आप प्रोडक्शन करना आपके लिए एफिशिएंसी कहलाती है। अब आप देखिए इधर क्या है, marginal product of labour zero है, इधर क्या है, marginal product of capital zero है। तो यहाँ पर जब मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ लेबर यहाँ जीरो है तो marginal rate of technical substitution of capital, marginal rate of technical substitution of capital यहाँ पर क्या होता है, इन्फिनिटी होता है। आपको समझ आया कि जब यहाँ पर marginal product of labour is zero, इसके साथ साथ एक कंडीशन और है कि जब यहाँ marginal product of, marginal product of labour zero है, इसके साथ साथ एक और कंडीशन है marginal rate of technical substitution of capital जो होता है यहाँ पर वो क्या होता है, इन्फिनिटी होता है। और यहाँ पर जब मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल आपका जीरो है तो यहाँ पर भी वही सिचुएशन है कि marginal rate of technical substitution of labour यहाँ पर क्या है, इन्फिनिटी है। अगर आपको ये चार कंडीशन पता है कि प्रोडक्ट जीरो रहेगा लेकिन टेक्निकल सब्स्टिट्यूशन क्या रहेगी, इन्फिनिटी रहेगी, तब आप इस क्वेश्चन का राइट आंसर दे सकते हैं। अब आप देखिए फर्स्ट ऑप्शन को हम पढ़ते हैं, आपसे इनकरेक्ट पूछा है ना कि कौन सा इनकरेक्ट है। फर्स्ट स्टेटमेंट पढ़िए, रिज लाइन को हम ड्रॉ कर सकते हैं आइसोक्वांट मैप की हेल्प से। ये बात बिल्कुल सही है। आप देखिए रिज लाइन कैसे ड्रॉ की गई है, डिफरेंट डिफरेंट आइसोक्वांट्स बनाए गए हैं ना, ये एक isoquant, second isoquant, third isoquant, तो ये आइसोक्वांट मैप की हेल्प से हम रिज लाइन को ड्रॉ करते हैं। इसके बाद क्या कह रहा है, सेकंड ऑप्शन को पढ़िए, प्रोडक्शन टेक्निक जो है टेक्निकल एफिशिएंट है अगर आप दो रिज लाइन के बीच में हो। यही चीज़ तो मैंने कही, अगर हम दो रिज लाइन के बीच जो ये इकोनॉमिक एफिशिएंस एरिया है इसमें प्रोडक्शन करते हैं ना इन दो के बीच में, तो ये तो हमारा इकोनॉमिक एफिशिएंट एरिया है, यहाँ प्रोडक्शन करने से हमें फ़ायदा ही फ़ायदा होगा। तो सेकंड स्टेटमेंट भी करेक्ट है। थर्ड स्टेटमेंट पढ़िए, जो अपर रिज लाइन है is the locus of point where isoquant या marginal rate of technical substitution input is taken on X axis, taken Y axis in infinity. यही बात तो मैंने समझाई कि एक्स एक्सिस पर जो भी इनपुट हमने लिया है, ये वो यही कहना चाहता है कि एक्स एक्सिस पर जो भी इनपुट हमने लिया है, मान लो हमने एक्स एक्सिस पर इनपुट लिया है लेबर, तो वो यही तो कह रहा है कि अपर साइड जाओगे ना, जब आप, जब आप ऊपर की तरफ जाते हो तो उस टाइम पर अपर साइड पर marginal rate of technical substitution जो है, marginal rate of technical substitution of labour यहाँ पर क्या होगा, इन्फिनिटी होगा। ये बात स्टेटमेंट मैंने अभी आपको समझाया कि जब यहाँ marginal product of labour zero है तो यहाँ पर marginal rate of technical substitution of labour यहाँ पर क्या है, इन्फिनिटी है। तो यहाँ पर ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है। थर्ड स्टेटमेंट को पढ़ लिया हमने। फोर्थ स्टेटमेंट पढ़िए, अपर रीजन में locus of a point where isoquant where the marginal product of input taken on Y axis is zero. यहाँ पर देखिए ये क्या बोल रहा है, अपर रिज लाइन क्या शो करती है, अपर रिज लाइन ये शो कर रही है ये वाली कि मार्जिनल रेट, जो marginal product of Y axis पर जो भी आपने फैक्टर लिया उसका मार्जिनल प्रोडक्ट जीरो है। तो मैं क्या कह रही हूँ, वाई एक्सिस पर हमने क्या लिया है, हमने मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल लिया है, तो मार्जिनल प्रोडक्ट ऑफ कैपिटल में जो आपका मार्जिनल प्रोडक्ट है कैपिटल का वो क्या है यहाँ पर जीरो है, लेकिन marginal rate of technical substitution जो है लेबर की वो क्या है यहाँ पर इन्फिनिटी है। दोनों ही सिचुएशन अलग अलग है, इनको मिक्स मत करना, इसीलिए मैं आपको बार बार पढ़ रही, सुना रही हूँ। तो ये बिल्कुल सही है।
फिफ्थ ऑप्शन को पढ़िए। फिफ्थ ऑप्शन क्या कह रहा है, lower ridge line is the locus of point where isoquant where marginal product of input taken on X axis is negative. यहाँ पर इसने उल्टा बोल दिया कि अगर हम लोअर रिज लाइन पर आते हैं तो यहाँ पर ये क्या कह रहा है, जब आप लोअर रिज लाइन पर आते हो तो जो मार्जिनल प्रोडक्ट है ना, मार्जिनल प्रोडक्ट इसका जो भी चीज़ आपने एक्स एक्सिस पर ली, यहाँ पर ये मार्जिनल प्रोडक्ट नेगेटिव हो जाता है। अभी तो मैं आपको समझा रही हूँ कि वाई एक्सिस पर, यहाँ पर एक्स एक्सिस पर जो भी हमने इनपुट लिया उसका मार्जिनल प्रोडक्ट क्या है, जीरो है ना। मार्जिनल प्रोडक्ट हर एक पॉइंट पर लेबर के यहाँ पर क्या है, जीरो है, नेगेटिव तो नहीं है। तो इसीलिए ऑप्शन नंबर फाइव इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कि यही एक ऑप्शन है जो आपका गलत है, इसीलिए ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, इलास्टिसिटी ऑफ टेक्निकल सब्स्टिट्यूशन को अगर आपको मेजर करना है तो आप कैसे मेजर करते हो? तो हम आइसोक्वांट के स्लोप को मेजर करेंगे तो अपने आप हमें इलास्टिसिटी को पता चल जाएगा, टेक्निकल सब्स्टिट्यूशन को हम मेजर कर सकते हैं। तो हम क्या बोलेंगे, इलास्टिसिटी ऑफ टेक्निकल सब्स्टिट्यूशन को अगर हमें मेजर करना है तो हम क्या करते हैं, capital labour ratio, capital upon labour ratio divide by change in marginal rate of technical substitution, तो इलास्टिसिटी हमारी मेजर हो जाती है। तो यहाँ पर हम आइसोक्वांट के स्लोप से उसको मेजर कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, the following table show the various combination of labour and capital. तो रिजल्ट आपको क्या बता रहा है, तो आप देखिए एक लेबर और एक कैपिटल लगाया 200 आउटपुट, दो लेबर दो कैपिटल 400, तो आपको इन सेम रेशो में बढ़ता दिख रहा है ना, तो यहाँ पर आपके कांस्टेंट रिटर्न टू स्केल दिखाई दे रहे हैं। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पर कह रहा है जो प्रोडक्शन फंक्शन है, जो भी ये प्रोडक्शन फंक्शन है आपको टेबल में दिया गया है, ये किस तरह से है, ये आपको क्या दिखा रहा है, आपको पता लग रहा है कि 5 आपने लेबर लगाई है, 4 आपकी कैपिटल है, सॉरी 5 ही आपका लेबर है और 5 ही आपकी कैपिटल है। तो यहाँ पर आपको क्या दिख रहा है, आपको दिख रहा है ये प्रोडक्शन फंक्शन लीनियर है, होमोजीनियस है, प्रोडक्शन फंक्शन है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि लीनियरिटी दिख रही है और प्रोडक्शन फंक्शन कैसा है, होमोजीनियस है, तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। आइसोक्वांट को हम किस नाम से जानते हैं, आइसो प्रोडक्ट कर्व कहते हैं। कई बार जब आइसोक्वांट शब्द ना हो तो इसको हम आइसो प्रोडक्ट कर्व भी कह सकते हैं। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, the slope of isocost line. अगर आपकी ये जो आइसोकोस्ट लाइन है कि आप दो फैक्टर को, दो फैक्टर को खरीदने की कॉस्ट आपको पता लग जाती है किससे, आइसोकोस्ट लाइन आपकी बताती क्या है, आइसोकोस्ट लाइन आपको ये बताएगी कि आपके जो दो फैक्टर हैं उनके मार्केट में क्या प्राइसेस हैं और कितना आप उनको खरीद सकते हैं। तो ये क्या कह रहा है, अगर हमें आइसोकोस्ट लाइन को के स्लोप को डिटरमाइन करना है तो हम कैसे डिटरमाइन करेंगे? तो हमें पता होना चाहिए कि उन फैक्टर्स का प्राइस क्या है। जब आपको ये पता लगेगा कि कैपिटल कितने की आई या लेबर की एक यूनिट कितने की आई, तभी आपको जो कॉस्ट है वो आप डिटरमाइन कर पाओगे। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का right answer option number A आपका राइट आंसर हो जाएगा। Money cost can be regarded as, money जो कॉस्ट होती है, जो प्रोडक्ट को बनाने में जो पैसा खर्च होता है, उसको आप क्या रिगार्ड करोगे? आप उसको Economics में सोशल कॉस्ट बोलोगे या फिर हम उसको Economics में अपॉर्चुनिटी कॉस्ट बोलेंगे, एक्सप्लिसिट कॉस्ट बोलेंगे या रियल कॉस्ट बोलेंगे? एक्सप्लिसिट कॉस्ट हम उसको बोलते हैं। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, the cost assign to a factor of production that the firm neither hire और नॉर परचेज। उस कॉस्ट को Economics में क्या बोला जाता है जिसको ना तो फर्म हायर करती है ना ही परचेज करती है। मतलब तो वो कॉस्ट होती है आपकी, यहाँ इनपुट कॉस्ट नहीं इम्प्लिसिट कॉस्ट आना चाहिए। इम्प्लिसिट कॉस्ट क्या होती है? ये वो कॉस्ट होती है जो आपकी खुद के संसाधन की आती है। तो यही Economics में वो कॉस्ट होती है फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन की, जिसे फर्म ना तो हायर करती है, अगर आप कोई चीज़ कोई फैक्टर को खरीदोगे, रेंट पे लोगे, तो वो आपकी क्या हो जाती है, वो आपकी एक्सप्लिसिट कॉस्ट हो जाती है। ना तो हम खरीदते हैं ना ही परचेज करते हैं, वो सिर्फ आपकी एक कॉस्ट होती है, वो होती है इम्प्लिसिट कॉस्ट। यहाँ इनपुट कोई कॉस्ट नहीं है, इम्प्लिसिट कॉस्ट। इम्प्लिसिट कॉस्ट क्यों? क्योंकि जो संसाधन आपका खुद का है उसकी जो भी कॉस्ट होगी वही आपको परचेज नहीं करनी पड़ेगी, अदरवाइज सभी कॉस्ट में आपका पैसा लगेगा। तो ऑप्शन नंबर डी, इसीलिए इम्प्लिसिट कॉस्ट इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। Which of the following one corresponding to fix cost, क्या इनमें से एक फिक्स कॉस्ट है? लेबर कॉस्ट तो वेरिएबल कॉस्ट है, रॉ मटेरियल भी तभी खरीदते हैं जब आपका प्रोडक्शन को आपको करना हो, तो ये भी वेरिएबल कॉस्ट है। ट्रांसपोर्टेशन के चार्जेस भी तभी लगेंगे जब आप प्रोडक्ट बनाओगे बेचोगे। लेकिन अगर आपने कोई प्रॉपर्टी खरीदी है उसका आप यूज़ करें ना करें, उसका जो प्रीमियम है आपको कंटिन्यूटी में देना पड़ता है, तो ये आपकी फिक्स कॉस्ट कहलाएगी। ऑप्शन नंबर डी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है if the supply curve is not a straight line, ठीक है, सप्लाई कर्व आपका स्ट्रेट लाइन नहीं है, कर्वी लीनियर है, ऐसी इस तरह से कुछ है, तो इलास्टिसिटी बताओ। अब आप बताओ हर एक पॉइंट पे अलग होगी ना, क्योंकि आपका जो सप्लाई कर्व है वो कर्व का शेप वो ले लिया, तो हम क्या कहेंगे, अगर हमारा सप्लाई कर्व स्ट्रेट लाइन नहीं है, कर्वी लीनियर है, तो इलास्टिसिटी भी हर पॉइंट पर डिफरेंट हो सकती है। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, average profit is the difference between. अगर आपको कोई पूछे कि एवरेज प्रॉफिट बताओ तो आप क्या करोगे, तो आप एवरेज रिवेन्यू में से एवरेज कॉस्ट को माइनस कर दोगे तो आपका एवरेज प्रॉफिट आ जाएगा। तो आप डिफरेंस लोगे एवरेज रिवेन्यू और एवरेज कॉस्ट का। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब आपसे क्या पूछा गया है कि एवरेज फिक्स कॉस्ट क्या है।
एवरेज फिक्स कॉस्ट का डायग्राम आपने देखा होगा तो आपका ऐसा बनता है। एवरेज फिक्स कॉस्ट जो होती है, जैसे जैसे आप आउटपुट बढ़ाते जाते हो वो डिमिनिशिंग करने लग जाती है। आउटपुट के बढ़ने से एवरेज फिक्स कॉस्ट घटती है, तो हम क्या कहेंगे, एवरेज फिक्स कॉस्ट कुछ और नहीं होती बल्कि डिमिनिशिंग करती है जैसे ही आपका आउटपुट इंक्रीज करता है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। इस क्वेश्चन का आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में दोगे। Cost will decrease in, cost कब घटना शुरू करती है, लॉन्ग पीरियड में, शॉर्ट पीरियड में, ऑलवेज या नन ऑफ the above. इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दोगे विद रीजन। अगला क्वेश्चन देखिए, the firm producing at a minimum point of AC, तब उसका आपको क्या बोलेंगे? जब एक फर्म प्रोडक्शन करती है, कब करती है? मान लो एक फर्म है ये, और एक फर्म जो है मिनिमम पॉइंट ऑफ एसी इस पे प्रोडक्शन अपना कर रही होती है, तो हम क्या कहेंगे, मिनिमम पॉइंट पे जब एक फर्म प्रोडक्शन करती है तो हम कहते हैं कि उसने अपनी ऑप्टिमल यूज़ किया है अपने प्लांट की कैपेसिटी को। जब आपको पता है कि एवरेज और मार्जिनल कॉस्ट यहाँ बराबर है और एवरेज कॉस्ट का मिनिमम पॉइंट है, तो ये बताता है कि फर्म ने अपनी जो कैपेसिटी है प्लांट की उसका सही यूज़ किया है, ऑप्टिमम यूज़ किया है। तो इसीलिए ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला जो कर्व होता है, इनमें से किस कर्व की शेप रेक्टेंगुलर हाइपरबोला होती है? अभी अभी मैंने आपको बना के दिखाई थी, एवरेज फिक्स कॉस्ट की शेप जो होती है आपकी वो रेक्टेंगुलर हाइपरबोला होती है। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, which is the best definition of marginal firm. Marginal firm की कौन सी डेफिनेशन बिल्कुल बेस्ट है? मार्जिनल फर्म वो फर्म जो कि तब ऑपरेट करती है जब उसकी मार्जिनल रेवेन्यू और मार्जिनल कॉस्ट बराबर है, तो यही एक फर्म की इक्विलिब्रियम कंडीशन भी है और उसकी मार्जिनल एक डेफिनेशन भी है। अगला क्वेश्चन देखिए, in a short run firm would remain in a business as long as which of the following cost is covered. एक फर्म लॉन्ग रन में, मतलब फर्म शॉर्ट रन में तभी रहेगी जब उसे कौन सी कॉस्ट मिलती रहे। तो हमें पता है कि अगर एक फर्म जो होती है शॉर्ट रन में उसको अपनी एवरेज वेरिएबल कॉस्ट के बराबर भी प्राइस मिल रहा है तभी वो प्रोडक्शन जारी रखती है, क्योंकि उसको पता है कि अगर वो शॉर्ट रन में प्रोडक्शन बंद भी कर देती है तब भी उसे फिक्स कॉस्ट की हानि उठानी पड़ती है। लेकिन अगर उसको उसकी वेरिएबल कॉस्ट भी नहीं मिल रही प्राइस के बराबर, तो इसका मतलब वो अपना शट डाउन कर देगी। तो वो चाहती है कि उसको वेरिएबल कॉस्ट तो कम से कम उसके प्रोडक्शन की मिले। तो यही आपसे क्वेश्चन में पूछा गया था। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, टोटल कॉस्ट और टोटल वेरिएबल कॉस्ट के बीच का डिस्टेंस क्या कहलाता है? तो आप देखिए टोटल कॉस्ट यहाँ से बनता है हमारा, उल्टा एस की शेप होती है, और टोटल वेरिएबल कॉस्ट की शेप भी कुछ इसी तरह से होती है, पर वो नीचे से बनता है ऐसे।
ये टोटल वेरिएबल कॉस्ट हो गया, ये आपका टोटल कॉस्ट हो गया। तो टोटल वेरिएबल कॉस्ट और टोटल कॉस्ट के बीच का जो वर्टिकल डिस्टेंस है ये आपका क्या होता है, ये आपके फिक्स कॉस्ट के बराबर होता है, टोटल फिक्स कॉस्ट के बराबर होता है। तो इसीलिए ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, in a each short run average cost curve coincide with long run cost curve, मतलब शॉर्ट रन का हर एक एवरेज कॉस्ट का पॉइंट कब लॉन्ग रन वाले के साथ टच करता है। आप देखोगे ये हो गया long run average cost curve, long run average cost curve, तो ऐसे टच तो करके सब जाते हैं, लेकिन जो मिनिमम वाला होता है ना, जब हम लॉन्ग रन एवरेज कॉस्ट के मिनिमम में होते हैं तो short run average cost curve उसके उसके मिनिमम से क्या करता है, कोइंसाइड करता है। सिर्फ एक मिनिमम पॉइंट पर ही दोनों बराबर आकर मिलते हैं, अदरवाइज कोई कहीं टच कर रहा है, कोई कहीं टच कर रहा है। तो हम क्या करेंगे, एट अ लोअर पॉइंट या हम कहेंगे एट अ मिडल पॉइंट। अगला क्वेश्चन देखिए, when marginal cost curve cut the average variable cost और एवरेज टोटल कॉस्ट। अब आप देखिए एवरेज वेरिएबल कॉस्ट कैसी होती है, एवरेज वेरिएबल कॉस्ट भी ऐसी होती है, और एवरेज कॉस्ट कैसी होती है, उसकी शेप एवरेज कॉस्ट की भी ऐसी होती है। और मार्जिनल कॉस्ट का काम क्या है, मार्जिनल कॉस्ट का काम है एवरेज वेरिएबल कॉस्ट को भी और एवरेज टोटल कॉस्ट को भी उसके मिनिमम से कट करके जाना। तो यहाँ पर उनके मिनिमम पॉइंट पर कट करके वो जाता है, तो इसीलिए ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, the normal long run average cost curve is influence by, जो लॉन्ग रन का एवरेज कॉस्ट कर्व है वो किससे इन्फ्लुएंस होता है। लॉन्ग रन में आपको पता है रिटर्न टू स्केल लगता है, तो economies and diseconomies of large scale of production से भी इन्फ्लुएंस होता है कि आपकी कॉस्ट बढ़ेगी या घटेगी, ये आप इस बात से डिपेंड करते हैं कि आपको इकोनॉमीज मिल रही है, डिस इकोनॉमीज मिल रही है, या प्रिंसिपल ऑफ डिमिनिशिंग रिटर्न्स, इन सब चीज़ों से देखो आपका एवरेज कॉस्ट का इन्फ्लुएंस होता है लॉन्ग रन में। तो यहाँ पर ऑल ऑफ the above इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन, बाकी क्वेश्चन हम बाद में करेंगे। Marginal cost curve always cut average cost curve, ये तो सबको पता है कि मार्जिनल कॉस्ट कर्व का काम है हमेशा एवरेज कॉस्ट कर्व को उसके मिनिमम पॉइंट से कट कर कर जाना, तो इसीलिए उसके मिनिमम पे वो कट करके जाता है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगर आपको रिज लाइन वाला क्वेश्चन की एक्सप्लेनेशन समझ नहीं आती तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं, और चाहो तो एक से दो बार वीडियो को उस पॉइंट पे जाकर देख सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं, समझ आती हैं, तो आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर सकते हैं। And thank.